Hello everyone this is Nishant and you are watching Coders Feed जैसे कि आपने हमारे पिछले लेक्चर्स में लूप्स में पढ़ा था वाइल लूप्स में वाइल लूप पढ़े थे do while loop पढ़े थे फॉर लूप पढ़े थे तो आज के हम इस लेक्चर में फॉर ईच लूप के बारे में पढ़ेंगे, जो कि सेम होता लगभग फॉर लूप के बट हम इस पर एरे पे परफॉर्म करते हैं अपनी प्रॉब्लम्स को। तो अब हम देखते हैं अपने आज के लेक्चर में तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर जैसा कि हमारा आज के टॉपिक में हम फॉर ईच लूप के बारे में पढ़ेंगे तो यहाँ पर हम जैसा कि देख रहे हैं कि हमारी फॉर ईच लूप की डेफिनेशन दी गई कि there is also a for each loop which is used exclusively to loop through array. मतलब कि इसमें सीधा कहने का बात है कि ये सेम फॉर लूप जैसा ही होता है, जैसा फॉर लूप रन करेगा वैसे ये भी रन करेगा, लेकिन इसमें जो मेथड होता है इसमें हम जनरली एरे को लेते हैं, यानी कि एरे के अंदर हमारे कुछ एलिमेंट्स दिए गए हैं और उन एलिमेंट्स के ऊपर हम फॉर लूप को परफॉर्म करते हैं, वो होता है हमारा फॉर लूप एरे। तो अब हम ये फॉर ईच है हमारा, तो जैसे कि अब हम इसका सिंटैक्स देख लेते हैं। तो सिंटैक्स हमारा दिया गया है कि फॉर, फॉर के अंदर हमने दिया गया है टाइप। अभी हमारा टाइप क्या हो सकता है, टाइप हमारा किसी भी टाइप का हो सकता है, स्ट्रिंग टाइप का हो सकता है, इंटीजर टाइप का हो सकता है, कैसे भी टाइप का हो सकता है। तो हमारा फॉर में दे दिया है हमने ब्रैकेट में टाइप और फिर उस वेरिएबल का नेम, क्या हम वेरिएबल के नेम किसे लेंगे, कुछ भी ले सकते हैं जो भी हम डिक्लेयर करेंगे। और यहाँ पे हमारा दे रखा है एरे नेम, कि एरे के मतलब जिसके अंदर हमारी सारी की सारी जो वो एलिमेंट्स हैं एरे के वो स्टोर होते हैं, उसे हम एरे नेम बोलेंगे। और अगर ये दोनों ये कंडीशन हमारी सेटिस्फाई होगी तभी हमारे ब्लॉक ऑफ कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा। लाइक यहाँ पे हमने टाइप में हमने स्ट्रिंग ले लिया, वेरिएबल नेम में हमने कुछ फ्रूट्स ले लिया, एरे नेम में हमने कुछ उसके एलिमेंट्स ले लिए जैसे कि मैंगो, बनाना, ऑरेंज वगैरह सब कुछ। और फिर हमने यहाँ पे कोड ब्लॉक को एग्जीक्यूट किया तो उसी के हिसाब से हमारा एग्जीक्यूट करके आ जाएगा। तो अब हम ये अपनी आईडी में देखते हैं कि हमारे ये कैसे कैसे परफॉर्म करता है। जैसे कि आपने हमारे पिछले लूप्स के लेक्चर में देखा था कि हमने लूप पर प्रॉब्लम्स करी थी, फॉर लूप पे करी थी, वाइल लूप पे करी थी। हम अपनी आईडी में आ चुके हैं। आईडी में हमने लूप्स नाम से ऑलरेडी एक पैकेज बना रखा था। चलो एक काम करते हैं, हम उसी के अंदर एक न्यू क्लास बना लेते हैं। अब हमने यहाँ पे क्लास क्या बनाई है, क्लास बनाई है यहाँ पे हमने फॉर ईच लूप नाम से। तो यहाँ पे हमने फॉर ईच लूप नाम से एक क्लास बना लिया, ठीक है। और यहाँ पे हमने पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन को भी टिक कर दिया है, मेथड को हमने टिक किया और यहाँ पे हमने कर दिया इसको फिनिश। यहाँ पे हमको एक अपना डिफ़ॉल्ट कोड बन के मिल गया है। अब हमारे फॉर ईच लूप में क्या होता है, हम एरे को लेते हैं। तो एरे को लेने के लिए तो हम सबसे पहले हमें एरे में हम स्ट्रिंग लेते हैं, स्ट्रिंग लेनी है हमको, चलो स्ट्रिंग रखनी है एरे के अंदर अपनी। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, स्ट्रिंग डेटा टाइप यहाँ पे हमने लिख दिया, डेटा टाइप हमने यहाँ पे लिख दिया है। वो हमारे किस टाइप का है, चलो हम उसको डिक्लेयर कर रहे हैं। तो हमने चलो इसमें क्या रखते हैं, अपनी एरे में फ्रूट्स रख लेते हैं, फ्रूट्स रख रखे हैं हमने यहाँ पे, फ्रूट्स रख दिए, इक्वल किया। अब हमको एरे के लिए हम करली ब्रेसेस लेंगे, तो हमने करली ब्रेसेस ले लिए। तो यहाँ पे हम पहले रखते हैं एक मैंगो रख लेते हैं, और हम क्या क्या ले सकते हैं, जैसे कि अब हम बनाना ले सकते हैं, यहाँ पे बनाना ले लिया।
और हम ले सकते हैं ऑरेंज ले सकते हैं। और अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, अब हम यहाँ पे एक एप्पल और ले, हमने यहाँ पे चार फ्रूट्स के नेम ले लिए हैं, मैंगो ले लिया, बनाना ले लिया, ऑरेंज ले लिया, एप्पल ले लिया। और यहाँ पर हमने क्या किया, अपना सेमी कॉलन लगा दिया है। अब हमको यहाँ पर अपना लूप लगाना है ईच के लिए, यानी किसी भी पर्टिकुलर चीज़ों के लिए एक अलग अलग जो लूप रन करता है। तो जैसे कि यहाँ पे हमने अपना फॉर लूप लगाया। फॉर लूप के अंदर हमने यहाँ पे क्या किया कि सबसे पहले हमको देखना है कि हमको टाइप लिखना है। टाइप हमारा किस टाइप का था, हमारा स्ट्रिंग, हमारा वेरिएबल का नेम लिखना है। फिर हम अपना कोलन लगाने के बाद यहाँ पे हमको लिखना है फ्रूट्स, तो हमारा एरे का नेम था। हमने यहाँ पर अपना सेमी कॉलन मतलब करली ब्रेसेस खोल दिया है, सिस आउट किया और कंट्रोल स्पेस दबाया। अब हमको क्या प्रिंट करने, अपने एरे का जो वेरिएबल नेम है वो क्या रखा है, वेरिएबल नेम हमने आई रखा है। उस आई के अंदर हमने क्या रखे हैं, फ्रूट्स, यानी कि जो एरे हमारी फ्रूट्स नाम से मैंगो, बनाना, ऑरेंज, एप्पल, वो वाली हमने एरे रख रखी है। और अब हम यहाँ पे system dot out dot print L N में तो हम क्या प्रिंट करेंगे, जो हमने वेरिएबल का नाम लिया था हम वही प्रिंट करेंगे। तो यहाँ हमने अपने आई डाल दिया system dot out dot print L N, जो अपना प्रिंट स्टेटमेंट है जो भी है, उसमें हमने यहाँ पर अपना आई डाल दिया है। अब हम इसको प्रिंट करते हैं। अब हमने यहाँ पर अपने इसको रन कर लिया तो हम देखते हैं कि हमारे मैंगो, बनाना, ऑरेंज, एप्पल ये सब हमारे प्रिंट होके आ गए। यही होता है फॉर ईच लूप का मतलब कि इसमें जो होता है ना पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स प्रिंट, जो भी हमने एरे के अंदर रखा है उनको हम एक बार में कैसे प्रिंट करेंगे, यानी कि पर्टिकुलर ईच, यानी कि हर एक को लेना और उसको प्रिंट कर देना एक बार में ही। तो यहाँ पे अपने अपने एरो में, जैसे कि आपने अपनी मतलब अपनी एरे में यहाँ पे हमने देखी है फ्रूट्स में हमने मैंगो लिया था, बनाना लिया था, ऑरेंज लिया था, एप्पल लिया था। फिर हमने उसको फॉर लूप में डाला। अब हमने वेरिएबल को हमने आई डिक्लेयर। इसी के साथ आज का हमारे लेक्चर खत्म होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भूलिएगा ही नहीं, जिससे कि आप हमसे एक हर एक नोटिफिकेशन से अपडेटेड रहें।